तो finally guys everything by S के YouTube channel पे पचास हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका है और ये सब सिर्फ आप लोगों की वजह से हो पाया है। आप लोगों की सपोर्ट नहीं होता तो ये पचास हज़ार सब्सक्राइबर अभी तक नहीं हुआ होता। पचास हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होते होते मैंने कितना रुपये कमाया, कितना इनकम हुआ इससे और कितना video मैंने बनाया और कितना दिन लगा, कितने व्यूज़ आया, सारी चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ आपको video को last तक देखना है, जितने last तक आप video देखोगे ना उतने नई नई चीज़ आप सीखोगे और नई नई चीज़ की जानकारी मिलेगी, है ना। तो मैं कहता हूँ video को last तक देखना, बहुत नया नया चीज़ मैं सिखाने वाला हूँ आपको और अपना कुछ डेटा आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, ठीक है। वैसे तो ये youtube पर बताना सही नहीं होता है क्योंकि YouTube इसको गलत समझता है, पर मैं फिर भी बता दे रहा हूँ आपको ताकि आपको भी एक आइडिया मिल जाएगा और आप भी अपने video पे काम करोगे, अपने चैनल पे मन लगा के काम करोगे, है ना। वैसे वैसे लगता है सब फेक फेक की बात कर रहा है, तो आज मैं रियलिटी में सब चीज़ बता ही दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने एक चैनल बनाया था बहुत दिन पहले। यहाँ पे किसी भी चैनल का अगर आप डेटा चेकआउट करना चाहते हो तो एक वेबसाइट है जिसका नाम है social blade dot com, Google में सर्च करना मिल जाएगा। यहाँ पे इस जगह पे आपको किसी भी चैनल का नाम लिखना है, सिर्फ इस जगह पे, है ना, इस बॉक्स में नाम लिखोगे उस चैनल का सारे डेटा यहाँ पे ला के रख देगा, है ना। बहुत सारे डेटा, मतलब कहने का मतलब सारी चीज़ निकाल के रख देगा, सिर्फ आपको समझना है इसमें कौन सी चीज़ कहाँ पे है, ठीक है। जैसे मैंने ये अपना चैनल मैंने खोला है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो जब मैंने खोला था वो उस समय का ये डेट दिखा रहा है यहाँ पे 28 जून 2018 को, और चैनल किस टाइप टाइप का था तो ये टैग कैटेगरी का था, कंट्री इंडिया का था, है ना। और उसके बाद video पे व्यूज़ कितना आया टोटल अभी तक में, तो यहाँ पे ये दिखा रहा है पचपन लाख छियासठ हज़ार और पचास हज़ार छः सौ सब्सक्राइबर और एक सौ एक, एक सौ इकतीस video अपलोड, है ना। पर इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो थोड़ा-थोड़ा अप डाउन होता रहता है। जैसे यहाँ पे इनकम बता रहा है, मंथली इनकम 120 डॉलर मेरा बता रहा है और एक साल का 1400 डॉलर, पर थोड़ा बहुत कम है इसमें, ठीक है। कुछ और भी ज़्यादा हो रहा है मुझे, पर इसमें बताया है कम क्योंकि ये अपने हिसाब से बताता है। तो ये यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो किसी भी चैनल का, यानी डेटा आप अगर चेक करना चाहते हो तो कर सकते हो। बशर्ते मैं आपको लेके चलता हूँ अपने चैनल के डैशबोर्ड पर और वहाँ पर बताऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैं चैनल के डैशबोर्ड पे आ गया हूँ और यहाँ पे देखोगे तो हमारा डैशबोर्ड है और यहाँ पे सारे video आपको दिख जाएगा। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे देखो जैसे मैं इस चैनल को ओपन कर रखा हूँ ना तो सारी चीज़ जेन्युइन ही होगा, है ना। ये मत सोचना कि मैं कोई फेक कर रहा हूँ या फिर कोई एडिटिंग करके मैं डाल दिया, तो सारी चीज़ मैं लाइव कर रहा हूँ, तो ये मत समझ लेना कि फेक है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एनालिटिक्स सेक्शन में जब जाऊँगा ना तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ दिख जाएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो 24 घंटे में व्यूज़ कितना आ रहा है, यहाँ पे तेईस हज़ार आठ सौ अठहत्तर व्यूज़ आ रहा है और इनकम कितना हुआ है 28 दिन का ये डेटा है। यहाँ पे देखना यहाँ पे देखोगे लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ का तो ये देखो तेरह हज़ार एक सौ बीस रुपये वैसे दिखा रहा है, पर अब का जो रेशियो है वह थोड़ा बहुत डाउन जा रहा है, पर इस महीने का अट्ठाईस दिन का ही है, ठीक है। अब यहाँ देखो ये व्यूज़ आया है चार सौ तिरपन के, है ना, और उसके बाद ये वॉच टाइम मिनट है, घंटे में है, मतलब हॉर्स में है, ठीक है। और यहाँ पे इतने सब्सक्राइबर हुआ है ट्वेंटी एट डेज़ में। तो ये सारे चैनल का एक स्टेटस था, जो डेटा है मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अब देखो मैंने लाइफ टाइम में कितना क्या कुछ किया हूँ, सारी चीज़ दिखा दे रहा हूँ, है ना। अब यहाँ पे मैं इस जगह पे जाऊँगा और यहाँ पे टच करके लाइफ टाइम सेलेक्ट कर दूंगा। लाइफ टाइम जैसे सेलेक्ट करूंगा तो ये सारे के सारे डेटा निकाल के रख, ला के रख देगा, है ना। ये देखो एस्टिमेटेड रेवेन्यू जो है ये देख दिख रहा है ना आपको one three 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 one zero three, ये एक लाख तैंतीस हज़ार एक सौ तीन रुपये दिखा रहा है और ये जेन्युइन में है, रियल है, ये कोई फेक नहीं है ना। अब यहाँ पे मंथली भी कितना आया है वो सारी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, पहले आप देख लो। अब इसमें व्यूज़ कितना आया है ये पहले देख लो। व्यूज़ है यानी 5.6 मिलियन, यानी टोटल व्यूज़ जितने भी video है मेरा वो सारे पे सब मिला करके 5.6 मिलियन है ना। और वॉच टाइम मिनट यानी घंटा जो है ये इतना हुआ है 218.2, और सब्सक्राइबर है ये पचास हज़ार, ये तो आपको दिख ही रहा है, है ना। अब यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ क्या मैं दिखाने वाला था। यहाँ रेवेन्यू सेक्शन में जब मैं जाऊँगा ना तो ये देखो ये तो टोटल हो गया है ना, यानी यहाँ पे अब जो दिखाई देगा वो टोटल है, पर अब जो नीचे की तरफ दिख रहा है इस जगह पे जहाँ दिख रहा है ना, जैसे फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून का, तो ये देखो मंथली सिस्टम है। ये देखो फरवरी में इतना हुआ था, मार्च में इतना हुआ था, अप्रैल में इतना हुआ था, है ना। तो ये सारे यानी जो मंथली इनकम है वो दिखा रहा है। और जुलाई अभी जो चल रहा है वो इसमें इतना तक बन चुका है। और ये जो कब कब तक का है ये देख लो, यहाँ पे जैसे एरर लेके जाओगे तो अभी दो दिन से है ना वो इनकम डाउन होते जा रहा है। पहले ऐसा कभी नहीं हुआ है। जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ आपको, लास्ट सेवन डेज़ का मैं अगर दिखाऊंगा तो ये देखो, ये देखो सीपीएम की वजह से हो रहा है ऐसा, है ना। ये देखो एक सौ अड़तालीस रुपये मात्र, है ना। इससे पहले भी मैं बात करूँ तो एक सौ इकतालीस रुपये, उसके बाद थोड़ा थोड़ा बढ़ते गया है ना। तो ये सबसे डाउन इनकम मेरे लाइफ का है, है ना। मतलब सबसे डाउन जब से यानी मैंने देखा है, यानी जैसे डॉलर बनना स्टार्ट हुआ है तब से सबसे डाउन यही है जो आजकल में दिख रहा है, दो दिन का, है ना। फिर ये सही हो जाता है, एक दो दिन ही रहता है ऐसा डाउन, फिर सही होता है ना। तो ये देखो ये सारा है और ये मंथली सिस्टम है। तो अब आपको अंदाज़ा तो लग ही गया होगा क्या मैं कहने वाला था। अब देखो एक चीज़ और भी मैं बता दे रहा हूँ आपको, ये तो सिर्फ हो गया चैनल का डेटा मैंने आपको बताया, पर आप ये सोच रहे होंगे कि यार मेरे चैनल मोनेटाइज नहीं है और इतने दिनों को एड है। तो ये जो पाँच मिलियन व्यूज़ जो मैंने आपको दिखाया था ना, पाँच फाइव पॉइंट सिक्स मिलियन, ये सारे लाइफ टाइम का है। जब भी मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं था तब से लेकर के और अब तक का है, यानी मोनेटाइज हुआ उसके बाद रेवेन्यू जनरेट हुआ। तो अगर आप इसमें भाग दोगे यानी सत्रह अट्ठारह सौ डॉलर बनता है, तो अट्ठारह सौ डॉलर में अगर यानी छः पॉइंट मतलब फाइव पॉइंट सिक्स मिलियन में अगर भाग दोगे आप यानी अट्ठारह सौ से, तो अट्ठारह अट्ठाईस सौ या फिर सत्ताईस सौ के आसपास में आएगा, यानी सत्ताईस सौ व्यूज़ पे एक डॉलर बना है, है ना। तो सत्ताईस सौ व्यूज़ पे एक डॉलर बना है और आप देख सकते हो जो मोनेटाइजेशन से पहले, यानी जो मोनेटाइजेशन मोनेटाइज हुआ था चैनल, उससे पहले जो व्यूज़ आया था उसका कोई भी काउंटिंग नहीं है इसमें, ठीक है। सारे मिला करके मैं बोल रहा हूँ। तो अब का जो रेशियो है वो बहुत कम हो गया है, मतलब पहले जो था वो तीन हज़ार पे था, अब उसके साथ साथ में धीरे धीरे ज़्यादा बढ़ते जा रहा है ना, तो इस तरीके से हो गया। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दे रहा हूँ, ये मेरा चैनल है पर मैं एक और चैनल बनाया हूँ और ये सारी चीज़ मैं अभी कंप्यूटर में रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने नया सिस्टम लिया है, तो वो सारी चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कैसी वॉइस क्वालिटी है और कैसा डिस्प्ले है, यानी वीडियो सीडियो है, ये सारी चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताना। और यहाँ पर देखो मैं एक और नया चैनल बनाया हूँ टॉप एडिटिंग। यहाँ पे आपका कोई भी यानी एडिटिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है ना तो कमेंट ज़रूर से करना, मैं इस चैनल पे आपको वो video बना के दे दूंगा। पर्सनली कमेंट के लिए भी मैं तैयार हो जाऊंगा video बनाने के लिए, ठीक है। सिर्फ जेन्युइन कमेंट होना चाहिए, जेन्युइन प्रॉब्लम होना चाहिए जो YouTube पे अवेलेबल नहीं होना चाहिए, है ना। और YouTube पे भी हो तो वो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में नहीं आ रहा होगा, फिर आप मुझे कमेंट करना ताकि मैं उस चीज़ को आपको बताऊँ डिटेल में, है ना। और वैसे जो चीज़ पहले से पड़ा है उसके बारे में आप बोल दोगे video बनाने के लिए तो वो ठीक नहीं होता है। इस पर नौ दस मैंने video बना के डाल दिया है और बहुत दिन पहले से मैं बना के रख रखा था, पर मैं video इस पर काम नहीं करता था, पर अब मैं करूँगा इसलिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो छोटे मोटे video के लिए वो मुझे कहते हैं कमेंट करके कि बताओ, तो दस हज़ार सब्सक्राइबर है और उस पर छोटे मोटे video मैं बनाता रहूँगा तो फिर बहुत सारे बंदे इग्नोर कर देते हैं ना। तो इसकी वजह से मैंने सोचा ये छोटे चैनल पे जो जो भी video बनाना होगा वो इस चैनल पे बना के डाल दूंगा ताकि आप लोगों को समझ में आ जाएगा जिनको प्रॉब्लम है वो, और जिस चीज़ का प्रॉब्लम है वो कमेंट कर देना, ठीक है। ये टॉप एडिटिंग YouTube चैनल है, यहाँ पर आकर के आप सब्सक्राइब कर लेना या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं दे दूँगा, वहाँ से भी जा कर के यानी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको कॉमेंट जैसे आएगा मैं आपके ऊपर आपके टॉपिक के ऊपर video video बना दूंगा, है ना। तो यही चीज़ मैं सारी चीज़ें बताने वाला था। और एक चीज़ के ऊपर और मैं काम कर रहा हूँ कार्टून video के ऊपर, अगर वो अगर सक्सेस हो गया तो फिर मैं आपको बताऊंगा रिजल्ट क्या हो रहा है, ठीक है। तो इस video में इतना ही, फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट video में।